Dear students, मुझे इस मॉड्यूल में आपसे प्री स्कूल Semantic Development पर डिटेल से बात करनी है। In linguistic terminology the word semantic is used the science of word meaning. ये जो सिमेंटिक वर्ड है ये वर्ड मीनिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है और जो कंटेम्प्रेरी साइंस है या कंटेम्प्रेरी पीरियड में इसको कुछ और लोगों की मतलब कुछ और सेंसेस में भी इस्तेमाल किया जाता है इसको सिमेंटिक को। और नंबर ऑफ़ अदर टर्म्स भी इसके बारे में जो इस्तेमाल की जाती हैं इसके हवाले में, यानी इसके मीनिंग में वसअत पाई जाती है और बोली जाती हैं। और इस एरिया के बारे में और भी टर्म्स यूज़ होती हैं जो सिमेंटिक्स, और ये प्रॉपर पीरियड है pre school. The study of meaning, a clear definition of meanings of a word to contribute a word to contribute or remove the rigidity of the language. Uh, ये जो मीनिंग्स uh, हैं, सिमेंटिक्स हैं, ये इनका एक काम ये भी है कि ये लैंग्वेज की रिजिडिटी को दूर करते हैं और रिजिडिटी की वजह से लोगों के जो इमोशनल अनबैलेंस पैदा हो जाता है, इमोशनली वो बैलेंस नहीं रहते। तो जो सिमेंटिक्स है या ये जो वर्ड्स मीनिंग हैं ये उस उसको भी दूर करते हैं, यानी उस जो जो अनबैलेंस है उसको बैलेंस पे बदलते हैं और लोगों में जो इमोशनल बैलेंस है उसमें इंक्रीज़ करते हैं। बच्चे आमतौर पर बारह माह की एज के बाद पहला लफ्ज़ बोलते हैं और इस स्टेज को वन वर्ड स्टेज कहा जाता है। और इस पीरियड में आम तौर पर बच्चे चीज़ों के नेम जो होते हैं, ऑब्जेक्ट्स के नेम जो होते हैं, उनके जो जो वर्ड्स होते हैं उन नेम्स पर मुश्तमिल होते हैं। और ये जो उनका लैंग्वेज में इंक्रीज़ होने का प्रोसेस होता है ये बड़ा ग्रेजुअल प्रोसेस होता है। आहिस्ता आहिस्ता वीकली दो तीन वर्ड्स वो सीखते हैं, लेकिन इसके बाद जब आगे उनकी एज कुछ बढ़ती है तो फिर उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट की रफ्तार बढ़ जाती है और।
जो ऑब्जेक्ट वर्ड्स है वो कमांड सम सोशल वर्ड्स, तो कुछ सोशल वर्ड्स भी वो सीख लेते हैं, जैसे बाय बाय, या आम तौर पर देखा है मैंने पिछले मॉड्यूल में भी बात की कि कन्वर्सेशन जो होती है उसमें चूँकि उसके केयर गिवर्स और सिबलिंग्स वगैरह बच्चों से बातचीत करते हैं, उसके साथ उसको कन्वर्सेशन में उसके साथ बिज़ी रहते हैं, तो फिर नेमिंग ऑब्जेक्ट्स के साथ साथ कुछ सोशल वर्ड्स भी उनको सिखाते हैं और वो बोलते हैं, और बच्चा भी आगे से कुछ उसको रिस्पॉन्ड करता है और उसी तरह वो भी सीखता है। और कई माह तक ये सिलसिला जो वर्ड्स की लर्निंग का जारी रहता है। लेकिन जब ये तकरीबन एज बच्चे 18 माह से उनकी एज होती है तो इस एज तक वो तकरीबन 100 अल्फाज सीख लेते हैं और उनकी जो वोकेबलरी है वो बढ़ना शुरू हो जाती है। और ये बहुत उसके बाद फिर दो साल की एज तक ये उनकी जो वोकेबलरी है उसमें रैपिड इंक्रीज़ होता है और इसका रेट भी हाई बढ़ जा बढ़ जाता है। और जो अर्ली चाइल्डहुड में उनकी जो वोकेबलरी है ये फिर तेज़ रफ्तारी से बढ़ना शुरू हो जाती है। और इसका एस्टिमेट है कि पाँच साल के बच्चे की उम्र में उसको तकरीबन वो छः हज़ार वर्ड्स वो आ, उसका ज़ख़ीरा अल्फाज होते हैं, उसकी वोकेबलरी इतने अल्फाज पर मुश्तमिल होती है। और इसको हम इस तरह भी कह सकते हैं कि अगर डेढ़ साल के बच्चे की जो जो वोकेबलरी का जो है वो सौ अल्फाज हैं, तो फिर नेक्स्ट साढ़े तीन साल में वो तकरीबन पाँच हज़ार नौ सौ अल्फाज जो सीखेगा और ये उसके ज़ख़ीरा अल्फाज में इस तरह वो छः हज़ार अल्फाज पाँच साल तक की उम्र तक को पहुँचेगा। और ये आम तौर पर ये है जो ये वर्ड डेवलपमेंट की जो रफ़्तार है काफ़ी फ़ास्ट होती है और फिर वो कॉम्प्लेक्स, ज़ाहिर है इस लेवल तक वो सिंगल वर्ड तो नहीं बोलता, फिर फिर वो ये है कि टू वर्ड है, फिर थ्री वर्ड है, फिर आगे मुख्तलिफ़ उसकी लैंग्वेज डेवलपमेंट की मुख्तलिफ़ स्टेजेस हैं जिससे गुज़र कर उस वक्त तक उसकी लैंग्वेज काफ़ी हद तक मेच्योर हो चुकी होती है और वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस बोलना शुरू हो जाता है। और naming awareness, everything has made and there is a name for everything, यानी हर चीज़ का एक नेम होता है और उस जो जो उसके नाम रखे जाते हैं उनके करैक्टरिस्टिक्स की वजह से रखे जाते हैं। और application of word learning strategies या जो प्रिंसिपल्स हैं ये ये भी बच्चा इनको इतलाक़ करता है और इनसे वो वर्ड्स सीखता है। और उसमें थ्री वर्ड्स लर्निंग प्रिंसिपल्स हैं, या हम तो जो कुछ आथर्स ने ये भी बताया है कि words are label for categories of the things, तो वर्ड्स को जो लेबल किया जाता है वो वर्ड्स की कैटेगरीज के लिहाज से किया जाता है। तो ये थी प्री स्कूल Semantic Development जिस पे मैंने आपसे बात की।